नमस्कार दोस्तों दोस्तों मुटापा एक ऐसी समस्या है जिससे लगबग हर कोई परिशान है और खास तोर पर पेट पे आया मुटापा दूर करने में सबसे ज़्यादा समस्या होती है फैट घटाने के लिए जादा तर कोई ड्रिंग या फिर व्यव्याम आदी भी बताये जाते हैं लेकिन आज की हमारी वीडियो में आप जानेंगे एक ऐसा तेल जिससे मालिश करने से पेट या शरीर के किसी भी भाग पर जमी चर्बी पिगनली शुरू हो जाएगी मोटापा घटाने का ये तेल बनाने के लिए आप एक चम्मच जोजोबा ओल एक चम्मच जैफल का तेल एक चम्मच सौफ का तेल और एक चम्मच माल कंगनी का तेल लीजिए और फिर इन सब चीजों को आपस में मिला लीजिए इस तरह से एक बहुती असरदार तेल बनता है इस तेल से आपको मसाज करनी है शरीर के जिस हिस्से पर चर्बी जमी हो जैसे की पेट बाजू आदी वहाँ इस तेल की थोड़ी से मातरा लगाकर अच्छी तरह से मालिश कीजिए इससे आपका ब्लड सल्कुलेशन तेज होगा और ये तेल तचा के अंदर जाकर मुटापा घटाने में साहेता करेगा अगर नियमित रुप से आप तेल से मसाज करते हैं तो लगबक 30 दिनों में ही आपको इसका असर दिखना शुरू हो जाएगा अब हम आपको बताते हैं कि वो कौन से आदते हैं जिन से मुटापा बढ़ जाता है अगर आप चाहते हैं कि आपको मुटापा ना बढ़े तो आपको ये आदते चोड़नी होगी तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हमने आपको मुटापा कम करने का एक असरदा तेल बनाना सिखाया है आप इस तेल से मालिश कीजिए और अपने शरीर पर जमी चर्बी को घटाईए इसी के साथी दोस्तों अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे आप लाइक कीजिए अपने दोस्तों रिष्टदारों के साथ शियर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए साथी साथ बेल आइकन को प्रेस करें ताकि निया नोटिफिकेशन आप तक सबसी पहले पहुंच सकें धन्यवाद दोस्तों